गुड मॉनिंग स्टूडेंट्स अज दी अभ्याशीट पंता लिया प्रैक्टिशीट फोटिफाइव सबतो पहला सानु पंजाबी दा पहरा रित्ता गया या जे तुसी पहरे नू नहीं पढ़िया ते वीडियो नू स्टॉप करके इस पहरे नू पढ़ना या फिर तुसी क्वेस्चन्स अटेंप्ट करने जी पहरे नू पढ़नतों बाद आहों और क्वेस्चन्स देह लेने हैं पहला प्रशन है जी सुन्दर लिखाई लिखर लई हेठ लिख्या विच्चों की जरूरी है ओप्शन्स त्यान कलम दी पकड़ अक्रान दी बनावत उप्रोकत सारे ते इता सादा आंसर जो हुएग और याजी हुँ प्रोकत सारे सस्वा अप्शन सादा साई आंसर हुएगा क्योंकि परेद विच्चान वे तिन्ने चिज्जां ही दसियां गयाया के सुन्दर लिखाई वास्ते त्यान वी होना चाहिदा या कलम दी पकड़ भी वदिया चाहिदिया और अख्रान दी बनाव साननू कदो सिखने चाहिदियान ऐप्सिंद मुड्या जमाता विच्तों वदियां होना थ द्यायाई नही ते पल फाप गरेद विच्चे लिखाई वास्ते साननू मुड्या जमाता थ हो शुरू तो ही UX कोशिच करनी चाहिदिया जोई लिखना σिखते या क्योंकि बाद व अफ्रीका, अम्रीका, अस्ट्रेलिया, अर्जन्टीना तेदा सही अंसर याजी, फर्स्ट ओप्शन अफ्रीका गांधी जी वकालत करन अफ्रीका गए सी पैरदी विच्छान नोई दुत्ता भी गया आया अगला प्रेशन, प्रभावित होन तों की पाव है? प्रभावित होन दा अर्थ सही जो रहेगा वो हैगा जी एडा ओप्शन असर कबूलना अगला प्रेशन, वो प्रोकत पैरे अनुसार साडे चरित्तर दा खास गुण की है वो अप्शन्स होन दा बोली, पहरावा, सुन्दर लिखाई, कोई भी नहीं ते सही अंसर साड आइथे होएगा इडी ओप्शन सुन्दर लिखाई, ये साड़ा सही अंसर है अगी साड रिकोल गनेत वीशे दे क्वेस्चिन जेया, आउ देह देया पहला क्वेश्चन याजी, अठ लड्डू, दो प्लेटां वीच ब्राब्बर वंडण ते, हर एक प्लेट वीच कन्ने लड्डू आउनगे जी काफी असान, सिरफ वंडदा स्वाले आए, अठ नू, दो प्लेटां दे वीच वंडण आया वंडण वास ते सिखी कर देया, पाग, ये तुसी करके देखना या, आंसर जो आएगा ता डव होएगा, उड़ा अप्शन, चार लड्डू, एक प्लेट दे वीच चार लड्डू आउनगे दूसरा प्रेशन, एक टेबल देता गया या, ते दस्टे गया के टेबल दी लंबाई, चार पैनना दे बराबर है, आते एक पैन दी लंबाई, ते न तिलिया दे बराबर है, ता तिलिया अनुसार मेज दी लंबाई किन्नी हुएगी इते एक डेगल टेबल दी लंबाई आजेगी यह तुसे करके देखना है, आंसा जो ता डाएगा हो होएगा 12, इड़ी option सा डासा यह answer है, 12 तेलियां दी लंबाई दे बराबबर, table दी लंबाई जो होएगी, 12 तेलियां दी बराबबर होएगी, आगला question देह देह देह, तो हड़े पिंड तो शेहर दी दूरी किस एकाई व अगला question देह देह देह, सुमन ने पाणी दी बोतल नू तेन गलास पाणी नाल परया, आते मन्नू ने उही बोतल दो गलास पाणी नाल पार दित्ती, ता हेड लेखे हैं वीचों केढा कथन सही है, options, मन्नू दे गलास दी तारन समरत्था, सुमन दे गलास दी तारन समरत्था तो वद है, दोना दे गलासा दी तारन समरत्था ब्राबर है, वो परोकत वीचों कोई नहीं, ते न दैफिय कर चैने से दिखिए है कि मन्नु ने सिर्फ दो गलास पाई सी और सुमन ने तैने गलास पाई सी ऐसे करके जे जग उहीा शर refugee है कि उही बोतल या ते फिर इदा मतलब कि जो मन्नु दा गलास या ओ सुमन दे गलास न रच्छा न अलो वाड़ न है दो गलासा दे नाल भादल पार गी यास तेसा अड़ा उड़ा ऑप्षेने दा सही आंसर होएगा मन्नुद गलास दी तारण सं मरत्था, सुमन दी गलास दी तारण सं मरत्था तो वद है अगला कोश्चन देह देगा अगला कोश्चन देगा तो बाद वी ऐस तरही चलता रहींदा या फिर चार देवास ती सिद्या लाइना ते पंजमी दी तिर्छी लाइन ते होन अगला अगला कोश्चन दसना सी ते तो जोती दासी बना के देह लेया या की बन रहा एडा उप्शन इसा दा सही अंसर हुएगा अगी सा दो गोल इंगलिष दा पैसे जा जाज दा इनू असी नाल नाल पढ़ देया Once there was a boy named Sumit He was very hard working His friends were going on a school trip He also wanted to go with them But he had no money to pay for Pay the fee for it He was very sad and sitting alone In the corner of his classroom His English teacher came to him He asked him why he was looking sad When Sumit told about it The English teacher said That he would pay his school trip fee And he can go with his friends जी ए पैसे जी आज़ दा Questions दे देया हुँ Sumit's friends were going for a Option से किया Picnic, Circus Show, School Trip, Fair ते Sumit दे friends किते जा रहे सी स्कूल ट्रिप See option साड़ा साइ अंसर है Next question Who was ready to pay money for school trip? Options English teacher, Math teacher, Jabi teacher, Hindi teacher तेदा साइ अंसर है गाया जी English teacher पैर दे विच्छा सी देख्या आया के English teacher, His English teacher came to him देता है साड़े गोल ते English teacher ने उदी school trip दी जो fee सी ओ पे करन्दा वादा किता सी Why was Sumit sad? Options से गया Because he was ill Because he had failed Because he had no money Because he had no friends तेदा साड़ा साइ अंसर है गाया Because he had no money क्योंकि उदीकोल पैसे नहीं सी ऐस करके हो sad सी Next question देह देहे है A friend is to friend Teacher is to जी friend तो friends मतलब साड़े कोल की बन रहा है Singular तो plural बढ़ाया गया है ते teacher दा plural की होएगा Teachers ये option साड़ाय साइ अंसर होएगा Next है Choose the noun Options है गोइंग, पूर, साड, सुमित D option साड़ा साइ अंसर होएगा सुमित ये एक नावन या प्रपर नावन या नाम या किसी दा आइस करके option नसी मार्क करांगे आजे आंसर अगे साड़ गोल हिंदीदा पैरा आया अजे दा वीडियो नो स्टॉप करके तुसी जे इस पैरेट नहीं पड़े हो है या ते पढ़दा है फिर questions नो tempt करना है पहला प्रेशन या उपवन की शुभा किस से बनती है options माली से, धर्ती से, फूलो से, पत्तो से ते दा जो सही अंसर बन दा है उपवन मतलब बाग, जो बगीचा वगेरा होंदा है ते उदे सोना ताइं लगेगा जे बहुत सवधिया फूल लगे हों ते दा answer की मार करांगे, थर्ड ओप्शन फूलो से जैसे धर्ती का विलोम अकाश है वैसे ही धूप का विलोम क्या होगा विलोम दा मतलब बन दा है कि विरुदी शबद ते धर्ती दा विरुदी शबद की बन दा है जी आकाश ते धूप दा उस तरह ही फिर ओप्वूजिट वर्ड की बनेगा चाया फर्स्ट ओप्शन से डा सही आंसर है सॉरी थर्ड क्वेश्चन है दिएगे शबदों में से रिक्त स्थान भर कर वाक्या पूरा करें हम सब धर्ती रूपी इस डैश की शोभा है तो इसा लाइन सा डिकोल आईए पहरे दिवेच्चे थे सी देख सकते हैं हम सब धर्ती रूपी इस उपवन की शोभा है तो फिर आंसर की होएगा थर्ड ओप्शन उपवन किस ने हमारे परती एक सा अच्छा वहवार किया है ओप्शन माली ने धर्ती ने सूर्य और चांद ने किसी ने भी नहीं यह पहरे दे मुताबए के दा जो सही अंसर बन दाया वो है गाया सूर्य और चांद ने थर्ड ओप्शन दा सही अंसर है पहरे दे भी चसी इत्थे देख सकते हैं यह सूर्य और चांद ने हमारे साथ एक सा अच्छा वहवार किया है सॉर्य नेक्सट फस्चन देह दे हैं यह हो गया सी यह क्विशन थोड़ा ट्रिकी लग सकता है पर पहरे दे मुताबग जो यह दा अंसर बनेंगा वो हवा में बनेगा इत्ति हैसी देख सकते हैं के हवा के जूलों मेност हवा के जूलों में जूले हैं तेदा अंसर जो मार्क करांगे आसी फिर की करांगे फर्स्ट ऑप्षिन हवा के नेक्स सद बिगो लगे आथन सिक्ख्या दे परिशन हैं पहला परिशन हैं पंच्छी आलने वीच रहिंदे हन आलने वेचे ही आण्डे दिने हन आलने बुड आललाई वर्टो करदे हन ओप्षिनस हगे तिल्ले कहफूस पत्ते बास पथर शतीर लक्डा तिल्ले इटना सीमे पत्थर ते पंच्छी आलने का दिबनों देया तिल्ले याते काफूस तो फर्स्ट ऑप्शन साड़ा सही अंसर होएगा नेक्स्ट है हीड लिखें विच्चो केड़ा कथन ठीक है ऑप्शन्स तिल्ली याते शहद दी मक्ही अनाज खांदिया हन तिल्ली फुलादा रास्चूस दी है अते शहद दी मक्ही फुल तोड़ दी है थर्ड ऑप्शन है तिल्ली अते शहद दी मक्ही फुलादा रास्चूस दीया हन चौथा दता गया है सारे कथन ठीक हन इदा जो सही अंसर होएगा थर्ड ऑप्शन तेतली ये तेव शेहद दी मक्खी फुला दा रास्चूस दीया हन नेक्स्ट गोशन देख देख देया हन फुल बाओथ सोने हन देया हन इसलिए फुला दी वर्तों किती जान दी है अगला प्रशन है केली दिरुकेडी सुब्बे विच ज्यादा मिल दे हन अप्शन्स पंजाब, जम्मु कश्मीर, महाराष्टर, हिमाचल परदेश ते इसलिए अँश्टर होएगा महाराष्टर केली जड़ा जड़े राज सड़े देश देश समुद्रा देके नारेया उत्ते मिल देया ऐस करके महाराष्टर इधा अंसरसी मार्क कर सागदेया इसड़े अज़े दिए अभिहाश शीट 45 तुसी रोज नदी त्यारी जरूर करे आगरो थांश सक्षर हो ये वे लोड़े जाएगा कर सक्क्राद देश कर में बार्क कर देश्ड़े देश्न देश्टर चूरूर कर देश्डेश्यों ले लिए नदेश्यों पेल्टर सेच्ब ये झार